तो हेलो दोस्तो वेल्कम टू होरर लेंड जो मुवी हैं मैं आज आपके लिए एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ उस मुवी का नाम है सेव योसेल्फ यूजिए मुवी एक बहुत एक डिस्टरबिंग टॉचर और होरर मुवी है जो कि 2015 में रिलीज हुई थी मुवी के आएम डिवी रेटिंग तो 4.3 आप टॉफ टैने स्टर है लेकिन ये मुवी बहुत ज़्यादा इंटरस्टिंग है तो आएए वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो इस मुवी की कहानी शुरू होती है एक लड़की से जिससे एक सीरियल किलर लड़की ने कैद करकर रखा हुआ था सीरियल किलर ने उस लड़की के दोस्त को भी मार दिया था और अब वो उस लड़की को जिन्दा जलाने वाला था तब भी वहाँ पर उस लड़की की एक दोस्त आती है उसे बचाने के लिए और तब दोनों मिलकर उस सीरियल किलर लेड़की को जान से माड डालते हैं पर हमें आपर पता चलता है कि ये बस एक मूवी थी इन सभी लड़कीों ने मिलकर नाव शोविंग नाम की एक मूवी बनाई थी जो थेटर पर रिलीज हुई थी और इस मूवी को बहुत से लोग पसंद भी कर रहे थे इन सभी लड़कीों का नाम था कीम, सारा, टीसा, कैली और क्रिस्टल और यहां पर साशा मूवी की डारेक्टर थी लेकिन उसे अपनी फिल्म से सेटिस्फेक्शन नहीं मिला था तो इसलिए वो मूवी हॉल के बार खड़ी हुई थी बार हम कई सारी लड़कियों की मिसिंग पोस्टर को भी देखते हैं जिससे हमें पता चलता है कि इस शेयर में ये लड़किया मिसिंग होती है जो कभी भी नहीं मिलती है मूवी खत्म होने के बाद में बाकी की लड़किया अपने फैंस को ओटोग्राफ दे रही थी वहाँ पर सिल्विया नाम की एक लड़की भी उनका ओटोग्राफ लेती है जो कि थोड़ा नर्वस दिख रही थी उस लड़की के बाद रिचर्ड नाम का एक लड़का किम का ओटोग्राफ लेता है और उनकी मूवी के तारिफ करता है रिचर्ड किम के साथ में फ्लर्ट कर रहा था और वो किम को अपने साथ पार्टी पर चलने के लिए इन्वाइट करता है लेकिन किम का कुछ जोड़ी प्लान थे तो इसलिए वो रिचर्ड को पार्टी के लमाना कर देती है यहाँ पर टीसा बात्रूम में एक लड़की के साथ में इंटेमेट हो रही थी जब दोनों बाते कर रहे थे तब ही वहाँ पर सिल्वी आती है और तब वो लड़का बाहर चला जाता है सिल्वी टीसा की फैन थी और टीसा को एक सिंगर की सीडी गिफ्ट करती है वो दोनों कुछ देर बाते भी करते हैं अब यहाँ पर रिचर्ड साशा के साथ में फ्लर्टिंग करके उसे एक पार्टिकलर इंवाइट करता है साशा पहले तो उसे माना कर देती है क्योंकि आज उन लड़कियों का प्लान था कि एक साथ टाइम स्पेंड करेंगी तब ही वहाँ पर टीसा आती है और वो उन लड़कियों का नाइट आउट का प्लान एक घंटे के लिए पॉस्पमेंट कर देती है क्योंकि टीसा को अभी किसी लड़के के साथ में कुछ टाइम स्पेंड करना था तब साशा एक घंटे के लिए रिचट के साथ में टाइम स्पेंड करने के लिए थेटर के भार चलिया आती है और वहाँ पर वो रिचट के साथ में बात गरने लगती है फिर कुछ देर बाद बाकी के लड़किया भार आती है और वे लोग अपने डेस्टनी चेन के लिए निकल जाते हैं जहां से पहले टीसा सिल्विया को बाई बोल कर जाती है और सीडी के लिए उससे थैंक्यू भी बोलती है फिर आदे रास्ते जाने के बाद में साशा अपनी कार एक गेस स्टेशन पर रुकती है और स्मोकिंग के लिए बाहर निकलती है बागे की लड़का सो रही थी तो इसलिए उनको उस टाइम कुछ पता नहीं चलता है फिर कुछे दिर बाद जब सब लोगों की निन्द खुलती है तो उनको पता चलता है कि साशा बहुत देर से बाहर नहीं आई है लड़के बाहर जाकर चेक करती है लेकिन उन्हें कुछ पर नहीं दिखता है तबी कैली को याद आता है कि उस समय वहाँ पर एक कार खड़ी थी जो कि अब वहाँ पर नहीं है तो हो सकता है कि उस कार के परसन नहीं साशा को कुछ नुक्सान पोचाया होगा तो वहाँ पर उसके पास कोई रहे फिर अब ऐसे ही सुभी हो जाती है उत तीनों लड़के एक फार्म तक आ जाती है और अब तक उनको साशा कहीं नहीं मिली थी उन नहीं साशा कार के पास में वापस आई थी तीनों लड़किया फार्म के पास बने एक घर तक आती है जहां पर वे तीनों साशा के बारे में पूछने के लिए घर का डोर नौक करने वाली थी कि तबी घर की मालकिन हैदर उनके सामने आती है जिसे लड़किया साशा के बारे में पूछती है लेकिन हेदर से उनको साशा के बारे में कुछी पता नहीं जलता है और उस समय हेदर का हस्बेंड क्रीस उनके सामने आता है क्रीस को लड़किया उनकी मिसिंग फ्रेंड साशा के बारे में बताती है तब ही क्रीस उनको घर के अंदर निवाइट करता है ताकि वे लोग वहाँ पर चाय पी हैं और वे लोग उनको अपना फॉन आफर गरता है पुलिस को बुलाने के लिए फिर घर के अंदर लड़कियों को कुछ अनकमफरेबल फिल हो रहा था लेकिन क्रिस उनके साथ अच्छे सा बातें कर रहा था हेदर उनको चाय देती है और किम और केली चाय पीने लगते हैं क्रिस्टल फिर क्रिस के साथ में उपर के रूम में जाती है पुलिस को कॉल करने के लिए और उस रूम में क्रिस्टल को हुमन की बॉड़ी के कुछ डाइगरा मिलते है क्रिस से उसे पता चलता है कि क्रिस एक सरजन है क्रिस्टल जब फोन करने के लिए फोन उठाती है तो फोन के लाइन कटी हुई थी और उसी समय क्रिस्टल को बाहर से कीम और केली के चिल्दाने के आवस सुनाई देती है वो तब क्रिस्टल समझ जाती है कि इस फैमिली में कुछ न कुछ प्राब्लम जरूर है लेकिन वो कुछ कर पाती उससे पहले क्रिस उसे मार कर ब्योंच कर देता है फिर इधर किम और कैले भी ब्योंच पड़ा वे थे चूँकि हैदर ने उनकी चाय में ब्योंची के दवा मिलाई हुई थी दूसी तरफ टीसा परेशान हो रही थी क्योंकि उसके फ्रेंड्स वापस नहीं आ रहे थे टीसा को अपने कार के पास किसी और की भी कार दिखाई देती है जिसे देखने के लिए बाहर आती है फिर कार के बाहर आते ही टीसा को अजीब अजीब आवज़े सुनाई देती है और गेस स्टेशिकान डोर अपने आप ही बंद हो रहा था तो इसलिए टीसा उस जगप नहीं रुकती है और अपना फ्रेंड को डूणने के लिए वो उसी डारेक्शन में आगे बढ़ती है फिर कुछ दिर के बाद में टीसा अपना घर तक आती है लेकिन वो क्रीस के सामने नहीं आती है और एक जगप पर छुप जाती है क्रीस और हैदर की बाते सुनकर वो समझ जाती है कि उन दूनों नहीं लड़कियों को कुछ किया हुआ है और उनके जाने के बाद में टीसा अपने आसपास कुछ लड़कियों के ग्रेव को भी देखती है और इस सभी लड़किया अपनी यंग एज में मर चुकी थी एतरम क्रिस्टल और किम को बैस्मेंड में के देखते हैं और उनके पास उस समय केली नहीं थी और नहीं वहां से निकलने का उन्हें कोई रास्ता मिल रहा था तब ही उनको बैस्मेंड में एक लिसा नाम के लड़की दिखती है जो कि बोट टाइम से वहां पर कहती और उसकी हालत बहुत ही खरापती दूसरे तरफ टीसा क्रिस के घर में घुश चुकी थी और उस समय क्रिस और हैदर लड़कियों के बारे में बाते कर रहे थे टीसा चुक्के से फलोर के उपर तक जाती है और किचन से हैदर को भी ऐसा लग राता जैसे कि घर में कोई घुश गया है टीसा वहांबर पकड़ी जाती लेकिन उस समय सेल्विय टीसा को अपने रूम में चुपा देती है फिर यहां पर हमें पता चलता है कि सेल्विय ने टीसा को जो सीड़ दी ती उसमें उसने उनके खतरे के बारे में उन्हें वान किया था ताकि वे लोग उस फार में न जाए और अगर टीसा वो सीडी देखती तो आज वे लड़के क्रिस के हाथों नहीं फसती यहाँ पर हमें भी पता चलता है कि सिल्विया, क्रिस और हैदर की बेटी है सिल्विया जब हैदर से बाते कर रही थी तो टीसा बाके की लड़के को घर में ढून रही थी फिर यहाँ पर क्रिस शाशा को बेस्मेंट पर फेक कर चला जाता है क्रिस ना साशा की स्पाइन के साथ में कुछ तो गया था जिससे कि उसके हालत बहुत ही बरी हो गई थी फिर कुछ टाइम बाद टीसा बेस्मेंट के भाहर तक आती है और अपने दोस्तों को आवज लगाती है और उन्हें वहाँ से निकालने के लिए टीसा बेस्मेंट की चाबी ढूनने के लिए वहाँ पर जाती है लेकिन कीम टीसा को टाइम विस्ट करने के वज़ाए वहाँ से भाग कर पलीस को वहाँ पर लाने को कहती है नई तो वोई सब क्रिस और हैदर के हाथों मारे जाएंगे फिर मजबूरी में टीसा को वहाँ से भागना पड़ता है बार टिसा को क्रीस दिखाई देता है लेकिन टिसा क्रीस पर हमला करके रोल की तरफ चली आती है रोल की तरफ उसे रीचर्ड की कार दिखती है लेकिन उससे कोई फायदा नहीं होता है क्योंकि रीचर्ड क्रीस का ही बेटा था और उसके बाद में रिचर्ड क्रिस को मार कर भ्योश कर देता है इधर लिसा और कीम को क्रिस्टल से पता चलता है कि क्रिस लड़कियों के स्पैन से एक लिक्विड निकालता है और धिरे धिरे एक समय के बाद में विड़किया मारी जाती है लेकिन Kris से liquid क्यों निकालता है यह हमें आगे पता चलेगा तब ही वहाँ पर Kris आता है Crystal को बचाने के लिए और Kim खुद को क्रिस के हवाले कर देती है लेकिन Kris क्रिस को अपने साथ में ले जाने की कोशिश करता है और मुका देखकर Kim क्रिस के उपर हमला करती है और तब दोनों लड़कियां बेस्मेंट से बारिकतरों भागती है हैजर भी उनकी आवाद सुनकर समझ जाती है कि क्या हुआ होगा तो इसलिए वो रिजेट को भेचती है दोनों लड़कियों को पकड़ने के लिए किम पासी के घर में चली जाती है लेकिनों क्रिस का यह गर था जहां पर बहुत सही लड़कियों की डेट बोड़ी पड़े हुई थी जिनको क्रिस और उसके फैमिली नहीं मिलकर मारा वा था और वही पर किम को के लिएकिम डेट बोड़ी दिखाई देती है उन सबी लड़कियों की स्पाइन से वो लिक्विड निकाल कर उनको मार जा गया था तब ही वहाँ पर क्रिस आता है और किम उस पर हमला करके वहाँ से भागने कोशिश करने वाली थी लेकिन क्रिस पहले ही किम को इलेक्ट्रिक शोक देकर उसे भ्योश करके अपने साथ मिले जाता है यहाँ पर क्रिस्टल रिचर्ड का एक ट्रेप में फस जाती है और भागने पाती है और जमीन के अंदर गिर जाती है क्रिस्टल रिचर्ट को Request करती है उनको छोड़ देने के लिए क्योंकि उसकी एक छोटी सी बेटी थी ये सुनका रिचर्ट को बहुत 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 लगता है क्योंकि जो लड़की माँ बन चुकी हो वो उनके लिए किसी काम की नहीं थी और उन लड़कियों की स्पाइन का लिक्वीड उनके किसी काम में नहीं आता था इसलिए पहले तो रिचर्ड क्रिस्टल का पेर तोड़ देता है और एक हैमर लेने के लिए चला जाता है क्रिस्टल भागने की बहुत कोशिश करती है लेकिन उससे ठीक से खड़ा भी नहीं हो जा रहा था फिर रिचर्ड उसके पास में आता है और उसी हैमर से उसका सर फोड़ देता है और एक हैपल में क्रिस्टल खतम हो जाती है दूसी तरफ क्रिस अपने ओपरेशन थेटर में किम को एक बेट से बांध रहा था किम भागने के लिए क्रिस पर हाथ उटाती है लेकिन क्रिस उसी को मार कर बेट पर अच्छे से बांध देता है क्रिस किम को बताता है कि वो पुराने जमानी कितर बिना एनेस्टेसा देकर उसे भ्योश किये उसके सरजेरी करने वाला है ताकि लड़किया पेन फिल कर सकें क्रिस को कीम की आँखे बहुत ही ज़ता पसंदी जिसके बाद में हम बस कीम की दर्द परे चिलाने के आवाजे ही सुन पाते हैं इधर टीसा की जब आखे खुलती है तो खुद को एक सोफा पर बंद भी देखती है उसके पास में हैदर आती है जो उसके गावों को साफ कर रही थी तब यहाँ पर क्रिस आता है जिसे टीसा की स्कीन और आखें बहुत ही फसंद आती है मतलब कि टीसा जिसी लड़कियों की स्पाइन का लिक्विड उनके लिए काम का होने वाला था फिर इधर हैदर टीसा को बता रही थी कि सिर्फ जर्मन नहीं ऐसे बूटल एक्सपरिमेंट नहीं किये हैं उनके जैसे अमेरिकन ने भी ऐसे बहुत सार एक्सपरिमेंट किये थे उनमें से सिर्फ क्रिस का एक्सपरिमेंट सक्सेस्फल हुआ था और वो लड़कियों की स्पाइन से एक लिक्विड निकालता था जो कि उनके बहुत काम में आता है तो आखिर वो लिक्विड किस काम का है यह हमें आगे पता चलेगा अब यहाँ पर बैसमेंट में क्रिस्टल को होश आता है जिसके बार में वो लिसा बाते करने लगते हैं और यहाँ पर हमें पता चलता है कि लिसा पिछले साथ सालों से वहाँ पर कैय दे और उसके सब की दोस्त, क्रीस और उसकी फैमिली के हाथों मारे जा चुके हैं वे इतना सालों से मिसिंग है कि उनकी फैमिली ने भी उन्हें डूणना छोड़ दिया होगा लेकिन यहाँ पर क्रिस्टल लिसा को बताती है कि उसकी फैमिली उसे अभी भी डूण रही है और उसके missing poster सीटी महार जगे लगे हुएं Crystal उनी missing poster के बारें बाते कर रही थी जिसे हमने थेटर के हौल के बाहर देखा वा था Crystal की इन बातों को सुनकर Lisa महमाद आती है और वो वहाँ से भागने का डिसाइड करती है Lisa एक प्लान बनाती है और Crystal की पैंटी अपने पास में रख लेती है फिर कुछ देर के बार में Heather जो पूने खाना देने आती है तो Lisa मौ का दिखकर उसी पैंटी से Heather का गला गोटकर उसे जान से माड़ा डालती है और Lisa ने अपने साथ साल का गुस्सा एक ही बार में Heather के उपर निकाल दिया था फिर उसके बार Lisa और Crystal बैस्पन से बाहा निकलती है इधर Chris टीसा को आपरेशन थेटर लेकर आया वा था जहांपर टीसा को किम की डेट बोड़े दिखाए जेती है Chris ने किम की दोनों आके निकाल ली थी और किम दर्द को सहिन नहीं कर पाई थी जिस खरण से उसकी जान चली गई थी Chris टीसा को भी इलेक्टिक शोक देकर उसे ब्योश करके बेट पर बांद देता है और अब Chris टीसा की स्पैन से उस लेक्विट को निकालने वाला था और उसकी बोड़ी पार्ट को निकालकर वो उसे टॉचल भी करने वाला था टीसा खुद को बचाने की कोशिच भी नहीं करती है और अपने दोस्तों को मरता हो देखकर वो हिम्मत आ चुकी थी Chris टीसा को सेक्शली असूल्ट कर रहा था और वो टीसा का रेप करने ही वाला था कि तब ही मापक क्रिस्टल और लिसा आते हैं उसे मारने के लिए Chris अपनी वाइफ हैदर को आवज लगता है तब लिसा उसे बताती है कि उसकी वाइफ को उन्होंने जान से मार डाला है लिजा क्रिस पर भी हमला करती है लेकिन क्रिस उसकी गरदन तोड़कर उसे जान से मार डालता है फिर उसी समय क्रिस्टल क्रिस का गले में एक चाकू घुसा देती है जिससे कि क्रिस महीं पर गिर जाता है अब क्रिस्टल टीसा को आजात करती है और वहाँ से भागने से पहले टीसा क्रिस के प्रावेट पार्ट में भी एलेक्ट्रिक शोक दे देती है जिस तरह क्रिस ने उससे असौल्ट गया था यहाँ पर टीसा अपने साथ में सिल्विया को ले जाना चाहती थी चूंकि सिल्विया शुरुआत से उन्हें बचाना चाहती थी और वो उन दोनों किलर की तरह नहीं थी तो इसलिए दोनों फिर से घर के अंदर जाती है सिल्विया को अपने साथ में लाने के लिए लेकिन तब तक रिचर्ड गर पर वापस आ चुगा था तो इसलिए क्रिस्टेल और टीसा मिलकर पहले रिचर्ड पर हमला करके उसे जान से मार देते हैं और दोनों ने चाकू से वार करकर गे और पीट-पीट के रिचर्ड को जान से मार डला था फिर इसके बाद टीसा सिल्विया को मना रही थी अपने साथ में चलने के लिए तब भी क्रिस्टेल की नजर क्रिस और हैदर की फोटर पर जाती है जो बहुती पुरानी थी और उनका इतने सालों तक यह रहना पॉसिबल नहीं था तब भी वहाँ पर क्रिस आता है और टीसा की गर्दन तोड़कर उसे जान से मार डालता है और टीसा के मरने से सिल्वया भी भूती दुखी होती है यहाँ पर क्रिस से क्रिस्टल को पता चलता है कि वे लोग हिटलर के समय से जिन्दा है जो कि अभी तक बुड़े नहीं हुएते क्रिस ने किसी एक्सपेरिमेंट के जरिये अपने फैमिली को यंग रखाता और मोका देखकर क्रिस्टल वहाँ से भागने लगती है और क्रिस उसके पीछे चला जाता है लेकिन थोड़े ही दूर पर क्रिस क्रिस्टल को पकड़ ड़ता है सिल्व वहाँ पर एक हतिया लेकर आती है लेकिन वो क्रिस्टल को नहीं बलकि अपने पिता क्रिस को जान से माड डालती है क्रिस्टल भी गुस्से में एक चाकू से क्रिस पर कई सारे वार करती है और मुवे के आखिर में बस क्रिस्टल उसे लिवाई जिन्दा बचते हैं और उनके सबी दोस्त और वे दोनों किलर भी मारे जा शुके थे फिर कुछ देर के बाद में हम क्रिस्टल को अलमारी के सामने देखते हैं जहांपर उन मरी हुई लड़कियों के नाम से बहुत सारी बोटल है रखी हुई थी इससे देखकर हम समझ जाते हैं कि इन बोटल में उन्हें लड़कियों की स्पाइन से निकला हुए लिक्विट है जिनका यूज़ करकर क्रिस के फैमिली अब तक यंग बनी हुई थी क्रिस्टल सिल्विया को वहाँ से भाग जाने को कहती है नई तो पुलिस को इस जगह के बारे में और मडर के बारे में पता चलने के बाद सिल्विया भी फश सकती थी सिल्विया भी उसके बाद मानकर वहाँ से भाग जाती है फिर इसके बाद क्रिस्टल उस पुरी जगह पर आंग लगा जेती है सिन कट होता है और काहनी अब 10 साल के बाद से शिरू होती है जहाँ पर हम क्रिस्टल को देखते हैं जो कि अब एक बहुत बड़ी डारेक्टर बन चुकी थी उसके और उसके फ्रेंड के साथ में जो कुछ भी हुआ था क्रिस्टल ने उनके स्टोरी पर एक मुवी बनाई थी लेकिन वो लोगों को यह नहीं बताती है कि यह उसके रियल स्टोरी है यहाँ पर मीडिया क्रिस्टल को इतना सालों बार भी यंग देखकर बहुत तहरान थे मतलब कि अब क्रिस्टल यंग रहने के लिए उन लिक्विट्स का यूज करती थी यहाँ पर हम रेचल को भी देखते हैं जो कि क्रिस्टल का पीछा कर रहा था यानि कि वो हमले से बज़िया था और अवों 10 सालों के बाद क्रिस्टल से अपने माबाप का बरला लेने वाला था और इसी के साथ में यह मूवी यहीं पर एंड हो जाती है तो दोस्तों इस मूवी में हमने देखा कि कैसे कुछ लड़कियों का गुरूप एक मूवी बनाता है लेकिन मूवी की डारेक्टर इस मूवी से सेटिस्वाइड नहीं थी और उनके साथ में कुछ ऐसा होता है कि वो एक फार में फस जाते हैं वहाँ पर जाकर उन्हें उस फार्म के कुछ डाक सिक्रेट पता चलते हैं वहाँ पर रहने वाला क्रिस अपनी पतनी के साथ मिलकर लड़कियों को पकड़ता था और वो उनकी स्पाइन से एक लिक निकलता था जिससे कि उस सालों साल यंग रहते थे हिटलर के समय पर जो ए अगले वीडियो में